Hello friends, welcome to stockstance.com तो आज की इस वीडियो में देखेंगे जो हमारी वेबसाइट पर आप कुछ दिनों से देख रहे होंगे हमने एक feature launch किया है options change जाके अब यहाँ पर जाके intraday apps में options change जाके देख सकते हैं इस वीडियो में ये समझेंगे कि इस option chain में हमने कुछ improvement किये हैं और आप इसको किस तरीके से use कर सकते हैं तो इस वीडियो को last तक जरूर देखते रहे हैं और जिन लोगों ने हमारी website को subscribe नहीं किया है बहुत लोगों के comment चाहिते कि सर्फ build-up, short build-up और long unwinding और long build-up या short covering हो रही है ये भी add करिए और कुछ लोगों का comment था open high low close add करिए हर एक strike price पे और PCR add करिए यहाँ पर आप देख सकते हैं तो हर एक strike price पे PCR भी added किया हुआ है मैं आपको यह बताता हूँ हमने क्या के changes किये है पहले तो आप यहाँ से देख सकते हैं यहाँ पर दो options हैं वेरी quickly change करने के लिए आपको सारी strikes चेक करनी है या नियर टो ATM strike चेक करनी है नियर टो ATM strikes में आप even define कर सकते हैं कि आपको सिर्फ 5 strike price देखनी है या let's say आपको 15 strike price देखनी है तो आप यहाँ पर आके देख सकते हैं अभी तो यह market closed है तो यह market closed का symbol दिखा रहा है अगर market open होगा तो यह updating live दिखा रहा होगा यहाँ पर आप अपने according जितनी भी strike price देखनी है आप check कर सकते हैं और आपको जैसे सारी strike price देखनी है तो all strikes price पर आके आप सारी strike price का data देख सकते हैं एक तो यह feature हो गया एक और दोस्तों यहाँ पर हमने एक छोटे से 3 dot देख रहे होंगे यहाँ पर एक बहुत beautiful features दिया है जैसे मैं पता देता हूँ जैसे अभी मुझे थोड़ी दर पहले comment चाहिए सर यह open high low close वाला column मुझे नहीं देखना है जैसे और मैं जो है मैं volume वाला column मैं नहीं देखता हूँ बढ़ कुछ लोगों की request दी सर volume वाला column हमें चाहिए इस लोगों को है कि सर यह build-up वाला column हमारे लिए useful नहीं है इसको remove कर दीजिए तो हमने यहाँ पर एक feature दिया हुआ है आपको जो भी columns देखने हैं या नहीं देखने हैं आपको देखने हैं तो enable कर सकते हैं नहीं देखने हैं तो आप disable कर सकते हैं जैसे मुझे call side में यह build-up वाले column नहीं देखने हैं तो इसको आप सेव करेंगे यहाँ पर जाके तो यह build-up वाले column आप आपको visible नहीं होगा और सबसे अच्छी बात है आप even आप बात में जाके refresh करते हैं या फिर कोई दूसरे page पे जाके बारा से option chain पर आते हैं तो जो आपने selection किया है ना आपको save रहेगा आपकी browser की memory में save हो जाता है तो वह selection आपको save रहेगा तो आप यहाँ पर आके again देख सकते हैं कि कौन से कौन से column आपने enable या disable कर रखे हैं जैसे अब मुझे यह दोनों column देखने हैं जैसे मुझे volume का price मुझे नहीं देखना होता है C volume P volume और मुझे जैसे PCR नहीं देखना है पर column wise तो मैं ऐसे setting करके रखता हूँ तो ऐसे saving करके अपनी settings को अपनी requirements के according आप modify कर सकते हैं जिसको standard price PCR नहीं देखना है तो remove कर सकता है देखना है enable कर सकता है और दोस्तों यहाँ पर again एक और request दी किसर यह OI और change in OI का यहाँ पर last में आप देख स side और call side दोनों side हमने दे रखा है दोस्तों यह build up का column किस basis पे हमको इसको interpret करना है उसका एक video में already बना चुका हूँ कि इसको हम open interest और price की combination में जैसे open interest भी increase हो रहा है और price भी increase हो रहा है किसी particular strike पर उसमें long build up होगा और open interest increase हो रहा है price decrease होता है उसको short build up बोलते तो मैं एक video मे उसको बता चुका हूँ उस video का link description में डाल दूँगा अगर आप information चाहिए या फिर वो information आप even YouTube पर search करेंगे तो बहुत लोगों ने वो information provide कर रखे आप कोई भी video जाके देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आप एक चीज और notice करिए यहाँ पर यह highlight करके रखे है जैसे एक य जैसे ही हमने change in open interest में भी add करके रखा है तीन strike को हम highlight कर रहे है पहला सबसे ज्यादा वाला change जहां पर हुआ है दूसरा और तीसरा ऐसे ही हमने volume में जैसे मैंने volume का column तो हटा दिया है मैं volume का column add कर देता हूँ volume में भी आप देख सकते हैं कि क्यों सी strike price पे सबसे ज्यादा volume हो रहा है कहां पर सबसे ज्यादा activity हो रही है volumes में ऐसे ही और यह implied IV का column add कि अ है time value का मतलब होता है कि हर एक options price में intrinsic और extensive वैल्य होते है जो out of the money options होते हैं उसमेंוס extensive value होती है और जो in the money options होते हैं उसमें extensive plus time value होती है extensive में से जो premium में से extensive value हटा देते हैं तो time value बसती है तो यहाँ पर यह expiry वाले दिन मुझे बहुत helpful लगती है हो सकता है कि कुछ लोगों को यह useful लगे especially अगर expiry trade कर रहे है change वाले column में उस particular day में कितना change हुआ है premium में वो दिखाने का try किया है और last edit price तो आपको पता ही है कि किसी भी particular strike का call या put side में क्या last edit price था तो यह कुछ changes थे दोस्तों आपको यह अच्छे लगे हैं तो आप comments करके जरूर बताइए क्या improvement करना है या फिर और आप इसको किस तरीके से improve कर सकते हैं इस option chain को कुछ ideas हैं आपके पास कहीं और use कर रहे हैं किसी excel में या फिर कोई और tool कर रहे हैं इसको improve करने के लिए आपकी सारे feedback ये जो हमने tool बनाया है पूरा stocks ने से आपके feedbacks लेके मनाया है दोस्तों आप इसको use करिए वीडियो को like करिए subscribe करिए हो सबको पता है YouTube के channel पे आजकल और हो सकता है तो हमारी website को subscribe कीजिए तो यहाँ पे तीन plan available है आप recording requirement के according आप subscribe कर सकते हैं जलिए दोस्तों thank you for watching हम अगला एक और improvement जल्दी feature बहुत जल्दी release करेंगे आप सबक इतना प्यार मिल रहा है तो एक और मैं feature build कर रहा हूं उसको भी बहुत जल्दी हम release कर देंगे वो testing face में telegram channel को भी join कर सकते हैं आपको कोई भी doubt है और कुछ भी आने वाले features के बारे में आपको feedback देना है और कुछ feedback देना है तो आप telegram channel को join करके भी देख सकते हैं thank you for watching